हेलो दूस्तों मैं हूँ रभी तो आज की इस वीडियो में हम रिवीव करने वाले हैं महेंदरा बोले रूपेकप 1.7 FV तो इस वीडियो में इसके सारे features के वारे बात करेंगे और कितनी इसकी on road price है कितना down payment इसमें जमा कर सकते हैं और अगर आप इसकी EMI यानि किस्त के वारे में जानना चाहते हैं तो उस पर मैंने पहले ही वीडियो बना दिया है तो आपको आई बटन पर मिल जाएगा या चैनल पर मिल जाएगा तो आप भो भी देख सकते हैं उसमें बताया मैंने कितनी साल के लिए कितनी किस्त बनेगी चार के लिए कितनी की पांच के लिए कितनी की चै के लिए कितनी की तो वह वाला भी वीडियो देख सकते हैं तो इस वीडियो में हम इसकी सारे features के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले अगर front की बात करें तो ऐसा कुछ इसका front profile look है जो burn point 3 से काफी अलग है क्योंकि इसमें एक grill है जो दूसरी लगी है इसमें chrome के साथ महंदरा का logo मिल जाता है और grill पर भी आपको chrome देखनी को मिलती है इसमें जो head lamp है वो थोड़े अलग है burn point 3 में अलग आते हैं लेकिन इसमें अलग आते हैं दोनों में लेकिन halogen head lamp मिलते हैं दोनों में bumper पर reflector और fog lamp लगाने का option मिल जाता है इसमें एक वसर आता है जबकि 1.3 में दो वसर आ जाते हैं और दो wiper मिल जाते हैं तो अगर tire size की बात करें तो 1.3 में जो tire आते हैं वही इसमें tire आते हैं और 15 के इसका door है तो normal आपको key मिल दी है इसके orbm इसकी key इसमें sensor वाली की रहती है कि normal रहती है यहाँ पर मिलती है आपको bolero pickup FV 1.7T की बैजिंग इसमें door पर बैजिंग नहीं मिलती है कोई विष्टी कर नहीं मिलता है यह है इसकी cargo body जो 9 feet लंबी है 5.5 foot चौड़ी है अगर इसकी payload के आपके CT की बात करें तो यह है 1.7T यानि 1700 kg लेकिन इसमें आप 3 से 4 टन के बीच में आराम से माल लोट ले जा सकते हैं सिर्फ आपको कमानी बढ़वानी पड़ेगी आगे और पीछे बाकी आपको tire यही रहेंगे तो यह पीछे का लुक दो sensor आते हैं इसकाड़ी में 60 लीटर का fuel tank मिलता है इसमें जो 3 लीटर ज्यादा है 1.3 से 1.3 में आपको संताओन लीटर का मिलता है बाकी यहाँ पर काफी मजबूछेचेस मिल जाती है इसमें और आपको दोनों चीज़े मिलती हैं इसमें कमानी और सौकर भी जिससे बजन डोने के लिए काफी अच्छी है गाड़ी तो यह आप अंधर से देखी सकते हैं कुछ ऐसी लगती है गाड़ी देखने पर तो ऐसा कुछ यह अंधर से काफी अच्छी फटिंग की गई है हाला कि आपको बजन ज्यादा लोट करने के लिए इसमें कमानी बढ़वानी पड़ेंगी तो रियर में टैल लैम्प, नंबर प्लेट, दो सेंसर, यहां पर महंदरा की बैजिंग तो यह है इसकी कार्गो बाड़ी, तो रिप आपको 1.3 से इसकी लंबाई ज्यादा मिलती है और बाकी सैम है, यह इसका स्पियर वील, सैम साइच का स्पियर वील भी मिलता है इसमें तो गाड़ी पीछे से सैम लगती है, यहां पर आपको इस्टीकर, यह साइड भी मिल जाता है अगर इसकी ओन रोड पराइस की बात करें तो इसकी ओन रोड पराइस है 9,45,000 रुपे डाउन पैमेंट है इसका 8,5 से 2 के बीच में, अगर आप किस्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो इस पर मैंने वीडियो बना दिया है, तो वह भी देख सकते हैं चैनल पर डला है, यह तो आपको आई बटन पर मिल जाएगा बाकि यहाँ पर डोर पर स्टीकर नहीं मिलते हैं इसमें, साइड में मिल जाते हैं बोले रुपे काप, FB, 1.7 की, यहाँ पर इंडिकेटर, हैंडर पर इसका जो बॉन एट है, जो काफी हलका आता है, 1.3 से चलते हैं अंदर, तो डोर भी काफी चैन्ज है, 1.3 से यहाँ पर कुछ ऐसा मिलता है, इसका हैंडिल, यह लॉक है, यह हैंड ब्रेक, यह चटने के लिए बाकि अगर सीट की बात करें, तो सीट काफी अच्छ मिलती हैं इसमें, अलगी दोनों में फैबरेक की सीट आती हैं 1.3 में भी और 1.7 में लेकिन इसमें आपको हेड रेस्ट मिल जाते हैं वो एक लंबी सीट मिल दी है, जिसमें आप तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं इसमें लेकिन पासिंग दो ही ब्यक्ति हैं, ड्राइवर और पैसिंजर एक, लेकिन सीट आपको लंबी मिल जाती है, इसमें तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं आप लोग तो यहाँ पर आपको लाइट लेबलिंग का कंटॉल और रिजन बटन दिया गया है, यहाँ कुछी स्पेस मिल जाती है, बाकि यहाँ पर भी पैडल यहाँ सा कुछ है अंदर का लोग तो चलते हैं गाड़ी के अंदर, इसमें आपको पावर स्ट्रेंग मिलती है, हॉर्म दिया गया है, महिंद्रा का लोग तो यहाँ पर आपको स्लिवर फिनेसिंग मिल जाती है, यहाँ का इस्टुमेंट कलस्टर, इसमें आपको स्क्रीन मिल जाती है, और स्पीड मीटर इसमें फेनेसिंग दी गई है, उसमें नॉर्मल मिलती है ऐसी बलेक, लेकिन इसमें आपको फेनेसिंग मिल जाती है, चीजों काफी अच्छी लग रही है देखने पाथ, यहां कुछ इसपेस मिलता है, और उसके नीची आप अपना म्यूजिक सिस्टम लगवा सकते हैं, उसक की पूरी आप अंधर से देखी सकते हैं, यह संवाइजर, संवाइजर पर आपको मिरर मिल जाता है, पैसिंजर साई, आईयर भी एम, और इस साइड मिरर नहीं मिलता है, अगर आप और गाड़ियों का भी रीविव देखना चाहते हैं, तो देख सकते हैं, और पेकप का भी वाइपर की मिलते हैं, और बाकी यह सीट, सीट इसमें कापी अच्छी मिलती हैं, यहाँ पर कुछ एसेसरीज रखी हैं, यह रखेक्टर बगरा, इसमें भी हैड्रेस्ट मिल जाता है, पैसिंजर साइड, इस पर आराम से दो लोग बैट सकते हैं, यह इसका 5-speed manual gearbox, जो 1.3 स सीधा आता है, लेकिन इसमें थोड़ा टेड़ा है, इस पर सलवर फिनेसिंग भी मिलती है, एक केबल लैंप दी गई है, तो यह कारगो बाड़ी, तो काफी मजबूत आती है, बजन ढोने के लिए काफी मजबूत है, और काफी सक्सेज गाड़ी भी है, महंदरा की टिकप, तो अगर आप माल के लिए लेना चाहते हैं, माल लूट करने के लिए तो अब ले सकते हैं, काफी अच्छी पेकब आती हैं, बाकी नीची से ऐसी कुछ फिटिंग की गई है, यहाँ पर मैटंग बगेरा भी विचेंगी, तो यह है इसका ब्याट शिक्स इंजिन, जो बन प बजन के हिसाब से रहता है, आपको ग्यारा, बारा, तेरा के बीच में आपको आराम से माईलेज मिल जाएगा, बजन के हिसाब से आप कितना लोड करते हैं, और किस तरीके से आप चलाते हैं, तो जो प्राइस हैं, जो मैना बता ही दिया, इसकी जो अनृट प्राइस है तो है भी देख सकते हैं 1.3 और इसमें सिर्फ एक यह अंतर है वो है इसके आगे की पोर्शन का यानि की जो इसका यह बॉनेट है जो काफी छोटा आता है आगे से उसमें बड़ा आता है इसमें सिर्फ पीछे की जो कार्गो बोडियों बोलम मिल जाती है और कुछ भी फरक नहीं है दोनों सेम गाड़ी है दोनों में सेम एंजिन आता है दोनों में सेम टायर आते हैं